Garib समोसे वाली माँ के घर आया फौजी का रिश्ता। आइए आइए, सुबह सुबह ताजे ताजे गर्मा गर्म आलू वाले समोसे खाइए, चटपटी इमली की चटनी और हरी चटनी के साथ। आइए आइए, समोसों का मजा लीजिए। माँ, मैंने चटनी तैयार कर दी, आप जल्दी से समोसे को निकाल लीजिए, वो कढ़ाई में बन चुके हैं। हाँ बेटा, निकाल रही हूँ, बस कोई ग्राहक खाने आ जाए। दो चार दिन से समोसे बिक नहीं रहे, मुझे तो डर सा लग रहा है अब कैसे होगा। तेरी शादी के लिए भी तो पैसे जोड़ के रखने हैं। माँ, आप मेरी शादी की टेंशन क्यों लेते हो, सब अच्छे से हो जाएगा और अगर पैसे नहीं जुड़े तो आप चिंता मत कीजिए। मैं ऐसे घर में तो बिल्कुल नहीं जाऊंगी जिसे दहेज चाहिए होगा, और फिर आपको छोड़कर जाना ही क्यों है, आप कैसे रहोगी मेरे बिना? चुप कर पागल, तुझे पता है अगर जवान बेटी की शादी ना हो तो लोग कितनी बातें बनाने लगते हैं। काश ऐसा होता कि बेटे की तरह बेटियों को भी रख सकते, लेकिन ये सही नहीं होता मेरी बच्ची। जब बेटियां बड़ी हो जाती हैं तो उसकी शादी करना सही होता है, वरना वो बेटी लोगों की आंखों में बोझ लगती है। माँ, क्या मैं बोझ हूँ आपके लिए? पिताजी के जाने के बाद बहुत मुश्किल हुआ होगा ना आपके लिए मुझे पालना, तभी तो आप इस समोसे की दुकान को चला रही हो। देख जो भी है, ये सब मैं तेरी खुशी के लिए कर रही हूँ। एक समोसे की दुकान ही तो है जो मेरा सहारा है। अरे बहन जी, गर्मा गर्म दो समोसे दे दीजिए। जी जी, ये लीजिए। दोनों चटनी डाल दूं क्या? हाँ कर दीजिए, ये लीजिए बीस रुपए। शुक्रिया। सुबह से शारदा की दुकान पर दो तीन लोग ही आ पाते हैं। माँ, कितनी देर हो गई, हमारे समोसे की तो बिक्री हुई नहीं और सुबह के समोसे बनाए हुए ठंडे भी हो गए। अगर ऐसा ही रहा तो आज और कल हमारे पास खाने के लिए कुछ नहीं होता। हाँ बेटा, मेरे भी कुछ समझ नहीं आ रहा सब कैसे होगा। प्लीज़ भगवान जी, कुछ ऐसा कर दीजिए जिससे आज हमारी दुकान पर बिक्री हो जाए। आज का बनाया हुआ सारा समोसा आलू चटनी खराब हो जाएगी और हमारे पास घर के लिए कुछ नहीं होगा। पल्लवी की प्रार्थना करते ही मौसम का रूप बदल जाता है, तेज ठंडी हवाएं चलने लगती हैं और झमाझम बारिश होने लगती है, जिससे रोड पर चलते फिरते भीगते हुए लोग गर्मा गर्म समोसे की तरफ आकर्षित होते हैं। आहा हा हा, कितनी अच्छी खुशबू आ रही है गर्मा गर्म समोसे की। चंदू, मेरे समोसे खाने का मन हो रहा है, चलो ना समोसे खाते हैं। इस बारिश में गर्मा गर्म समोसे खाने का मजा ही कुछ और है।
हाँ दीदी, बिल्कुल ठीक कहा आपने। चलो हम घर पर माँ के लिए भी लेकर चलेंगे।
दोनों बहन भाई गरीब शारदा की समोसे की दुकान पर पहुंचकर समोसे खाते हैं। अरे वाह आंटी, आपके हाथ के समोसे तो बहुत अच्छे लग रहे हैं, चार और पैक कर दीजिए और थोड़ी सी चटनी डाल दीजिए। शुक्रिया बेटा, अभी देती हूँ चटनी।
अरे प्लीज मुझे भी समोसे दे दीजिए, कहीं समोसे खत्म ना हो जाएं।
अरे अभी बहुत समोसे बाकी हैं, आप निश्चिंत रहें। एक के बाद एक काफी सारे लोग आते हैं और बारिश की वजह से garib maa beti के समोसे बिक जाते हैं। अरे सुनिए, मुझे समोसे चाहिए, जरा और दीजिए। अरे चटनी तो खत्म हो गई, सिर्फ एक समोसा बचा है, क्या तुम बिना चटनी का लोगी? हाँ हाँ दे दीजिए, चलेगा, कम से कम समोसा खाने तो मिलेगा, मैं घर जाकर चाय के साथ खा लूंगी।
ठीक है, ये लीजिए। पल्लवी बेटा, आज तो कमाल हो गया ना। देखो तो सड़क पर थोड़ा थोड़ा पानी भर गया, हमें दुकान बंद करके घर पर जाना होगा। हाँ माँ। फिर माँ बेटी अपनी दुकान का सामान बंद करके थैले में सामान लिए घर लौटती हैं। जब पल्लवी पैसे गिनती है तो हैरान हो जाती है। माँ, आप जानती हैं ना, सुबह हम कितने परेशान थे, हमारे समोसे की बिक्री नहीं हो रही थी। और आप मानेंगी नहीं, मैंने अभी पैसे गिने, पता है कितने पैसे हुए आज के? पूरे एक हजार। क्या सच में? पल्लवी, मुझे तो यकीन नहीं हो रहा, ऐसा लग रहा था कि दो दिन और भूखा रहना पड़ेगा, लेकिन हमारे पांच दिन का काम तो निकल ही जाएगा और समोसे की बिक्री भी अच्छी ही चलती रहेगी। अगर ऐसे ही बारिश हुई तो भगवान ने हमारी सुन ली। हाँ माँ, अब देखना, वैसे भी सावन का मौसम आ गया है, बारिश ऐसी होती रही तो हमारे समोसे की दुकान भी चल जाएगी और इतने सारे ग्राहक बढ़ जाएंगे कि लोगों को बिना बारिश के भी हमारे पास समोसे खाने के लिए आना पड़ेगा और आपके पैसों की चिंता भी खत्म हो जाएगी। हाँ मेरी बच्ची। उस दिन माँ बेटी चैन से खाना खाकर सो जाते हैं। अगले दिन से दोनों अपने समोसे की दुकान पर बहुत मेहनत करते हैं और ऐसे ही परिश्रम करके लोगों को अपने हाथ के बने समोसे खिलाते हैं। जैसे जैसे उनकी जिंदगी चल पड़ती है, वहीं दूसरी तरफ पल्लवी के पिता का दोस्त नारायण अपने बेटे के फौजी बनकर लौट आने से बेहद खुश था।
अभिमन्यु बेटा, हम बहुत खुश हैं कि तुमने अपने फौजी बनने के सपने को पूरा किया और एक जंग भी जीत कर लौटे। अब वक्त आ गया है कि तुम्हारी शादी कर दी जाए। अभिमन्यु, अगर मैं तुम्हारी शादी अपने दोस्त की बेटी से कर दूं तो तुम्हें कोई ऐतराज तो नहीं होगा?
पापा, शुरू से लेकर अब तक आपने मेरे लिए कितना कुछ किया है। अगर मैं आंख बंद कर आपकी बात सुन लूं तो इसमें बुरा ही क्या है? आप जिससे बोलोगे मैं उससे शादी करूंगा, मुझे आप पर पूरा भरोसा है।
ये हुई ना बात। अमृता, जल्दी से तैयार हो जाओ, हमें फौरन निकलना है।
अरे तुम मेरे बेटे की शादी किस लड़की से करना चाहते हो? आखिर मुझे भी तो बताओ, अमीर तो है ना वो?
सब्र रखो, मैंने हमारे बेटे के लिए बहुत अच्छी लड़की को ढूंढा है।
कुछ देर में वो सब तैयार होकर गरीब शारदा के घर पहुंच जाते हैं। गाड़ी से उतरते हैं, दरवाजा खटखटाते हैं।
कमलेश भाई, कमलेश भाई, अरे दरवाजा खोलिए कमलेश भाई, देखिए तो आपसे मिलने कौन आया है।
तभी आवाज सुन बेटी पल्लवी दरवाजा खोलती है। जी नमस्ते, आप कौन हैं जो मेरे पिताजी से मिलना चाहते हो?
मैं उनका दोस्त हूं बेटी, उन दोनों को बुलाओ।
माँ बाहर आइए। तभी हाथ से आलू का मसला बनाती हुई पसीने में शारदा बाहर आती है। अरे नारायण भाई साहब।
<laughs> शारदा भाभी, पहचान लिया आपने? दरअसल भाभी, आज मैं जरूरी काम से यहां आया हूं। मैं अपने फौजी बेटे के लिए अपने दोस्त की बेटी का हाथ मांगने आया हूं। हम दोनों ने बहुत साल पहले एक दूसरे से वादा किया था, इस वादे को निभाना है। कहाँ है मेरा दोस्त?
ये सुनते ही शारदा रोने लगती है और नारायण की पत्नी शारदा की हालत और घर देख मुंह सड़ा लेती है।
अरे आप रो क्यों रही हैं?
क्योंकि भाई साहब, वो हम सबको छोड़कर इस दुनिया से पांच साल पहले ही चल बसे।
क्या ऐसा नहीं हो सकता? मुझे खबर भी नहीं हुई और मेरा दोस्त मुझे छोड़कर चला गया।
आप दोनों शांत हो जाइए, वरना पिताजी को अच्छा नहीं लगेगा। आप यहाँ क्यों खड़े हैं? अंदर आइए ना। हाँ भाई साहब, अंदर आइए ना। पल्लवी बेटा, सबके लिए पानी लेकर आओ।
अरे हमारी प्यारी पल्लवी बड़ी हो गई।
सब लोग बैठ जाते हैं और शर्मा कर पल्लवी रसोई से पानी ले आती है। अजी आप कैसे गरीब घर में लाए हैं? ये लड़की हमारे बेटे के लिए कैसे अच्छी साबित हो सकती है? मेरा बेटा फौजी है और ये इतनी गरीब। नहीं, मुझे ये रिश्ता पसंद नहीं।
चुप करो तुम अमृता, मैं अपने दोस्त के वादे को पूरा करने आया हूं। अब मेरा दोस्त नहीं है तो मेरा और भी फर्ज बनता है कि मैं अपनी जुबान पर कायम रहूं। हमने बहुत पहले ही सोच लिया था कि अपनी दोस्ती को रिश्तेदारी में बदलना है। भाभी जी, आप किसी चीज की चिंता मत कीजिएगा, जो होगा जैसा होगा, और आप राजी होंगी तभी ये शादी होगी। ये मेरा बेटा अभिमन्यु।
नमस्ते आंटी जी।
देखिए भाई साहब, आप मेरी हालत और घर देखकर समझ सकते हैं मैं उनके जाने के बाद कैसे रह रही हूँ। एक छोटे से समोसे की दुकान चलाकर। एक मिनट मैं अभी आई। शारदा हाथ धोकर चेहरा साफ करके गर्मा गर्म समोसे और चाय ले आती है। इसे खाइए, ये मेरी बेटी पल्लवी ने बनाए हैं अपने हाथों से। भाई साहब, मेरे पास देने के लिए कुछ भी नहीं है, अगर आप राजी हैं तो बताइए।
अरे भाभी, आप भी कैसी बात कर रही हैं, प्लीज शर्मिंदा मत कीजिए। मेरा दोस्त जो चाहता था वही होगा, और मेरा बेटा भी आपकी बेटी से शादी करने के लिए राजी है। क्यों अभिमन्यु बेटा?
हाँ आंटी, ये समोसे खाकर पता चल गया है कि उनके हाथों में स्वाद है और खूबसूरत भी हैं। किसी चीज की कमी नहीं है हमारे पास, तो दहेज के बारे में आप बिल्कुल मत सोचिएगा।
अरे पर
माँ प्लीज।
अभिमन्यु जी, आप सब राजी हैं, लेकिन जब तक आपकी माँ राजी नहीं होगी तब तक सब सही कैसे होगा? आंटी जी आप ये खाइए ना, मैं आपसे वादा करती हूँ मैं आपको किसी भी शिकायत का मौका नहीं दूंगी।
अमृता देखो कितनी समझदार बच्ची है, मान जाओ।
ठीक है, मैं शादी की मंजूरी देती हूँ। लेकिन भाई साहब, मुझसे जितना बन पड़ेगा मैं अपनी बेटी की शादी में वो जरूर करूंगी।
जी ठीक है।
दोनों परिवार आपस में साझेदारी से मान जाते हैं। फिर दोनों बच्चे आपस में बात करते हैं। शारदा मेहनत करके और समोसे बेच पैसे इकट्ठे करती है और अगले महीने अपनी बेटी की शादी बहुत अच्छे से करती है। विदाई के वक्त पल्लवी बहुत रोती है। माँ, आप कैसे रहोगी मेरे बिना? मैं आपको बहुत याद करूंगी और कोई भी बात हो, जैसे ही आपको मेरी याद आए तो बेझिझक मेरे पास आना।
हाँ माँ, पल्लवी का बहुत ख्याल रखूंगा और आप कभी भी आ सकती हैं।
ठीक है बेटा, मैं बहुत खुश नसीब हूँ कि तुम मेरी बेटी के पति बने हो। आखिर एक फौजी सिर्फ अपने घर या पत्नी नहीं बल्कि पूरे देश की रक्षा करते हैं और मुझे तुम पर बहुत नाज है। शारदा दोनों बच्चों को अपने गले से लगा लेती है और खुशी खुशी अपनी बेटी को फौजी दामाद के साथ विदा कर देती है।